ये मसौली थाने में एक मलौली आश्रम है, वहाँ के श्री सत्यनारायण दास जी हैं। उन्होंने अक्टूबर महीने में 2020 के अक्टूबर महीने में एक अभियोग पंजीकृत कराया था मसौली थाने में कि उनको गौशाला खोलने के नाम पर पैसा दिलाने, अनुदान दिलाने के नाम पर उनके साथ ठगी की गई है और उनसे काफ़ी पैसा लिया गया है। इस पर अभियोग पंजीकृत किया गया और इसकी विवेचना जब शुरू की गई तो पता चला कि ये एक घनश्याम श्रीवास्तव का एक संगठित गिरोह है जो अंतर्राज्यीय स्तर का है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में भी कम से कम 10 जिलों में इसने इस तरह का अपराध किया है और विभिन्न जनपदों में इसके विरुद्ध अभियोग पंजीकृत हैं। हमारी टीमें इनके गिरफ्तारी के लिए लगी थी और पर्याप्त साक्ष्य के आधार पर उन्हें आज गिरफ्तार करने में सफलता हासिल हुई है मसौली पुलिस को। इसमें आगे विवेचना की जा रही है और विवेचना के क्रम में जो भी और इनके अभियुक्त पंजीकृत हैं उनका पता लगाया जा रहा है, इनके साथ और कौन लोग शामिल हैं इसका भी पता लगाया जा रहा है। अभी तक इस गिरोह में कुल 7 लोगों के बारे में जानकारी हुई है। उसमें इनके बेटे हैं और पत्नी हैं, कुछ और लोग हैं जिनका नाम बताना इस समय सार्वजनिक रूप से ठीक नहीं है, विवेचना का विषय है वो।
मोड ऑफ ऑफेंस क्या था, मोडस ऑपरेंडी कैसे किया गया?
अब जैसे ये महंत जी के मामले में इन्होंने 67 लाख रुपया दिलाने का वादा इनसे किया था और शुरू में इन्होंने जो 23 लाख रुपए का चेक दिया तो उसमें 1% जो होता है वो इन्होंने ले लिया और वही ठगी मेन हुई। शेष जब 67 लाख रुपए का चेक देते तब 6% भुगतान इनको होना था, ये इनका रहता है। अभी इसके पहले CDPO कार्यालय मऊ में इन्होंने नियुक्ति पत्र जारी कर रखा है। इसके अलावा जौनपुर में भी मुकदमे लिखे गए हैं। तो इनका बहुत बड़ा काकस है और इसमें समय लगेगा। हमारी टीमें लगी हुई हैं, सारा का सारा जी।
अब तक कितने लोगों को जाल में फंसाया आपने? अब तक कितने लोगों को उसने जाल में फंसाया?
अभी तक जो हमको जानकारी हुई है, हमारे पास जो पुख्ता प्रमाण हैं वो 4-5 जगह के FIR हमको प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन कम से कम इनके विरुद्ध पचासों मुकदमे होंगे।
ऑफिस इसका सीलिंग हुआ अभी लखनऊ।
जानकीपुरम में इनका ऑफिस है और उसके बारे में अभी हम पता करते हैं कि क्या कार्रवाई हुई।